आज मैं बहुत ही टेस्टी मक्के के आटे से बनने वाली रोटी की रेसिपी लेकर के आई हूँ। सबसे पहले मैंने आटे को छान लिया है, इसमें नमक डाल दिया है और गुनगुना पानी लेकर के हम आटा गूंद लेंगे। गुनगुना पानी लेकर के गूंदने से मक्के का आटा जो है बहुत ही अच्छा गूंदता है। और मक्के के आटों को देखिए मैंने जो है जो मैं आटा गूंद रही हूँ वो मैं कितना रगड़ रगड़ करके और मसल मसल करके गूंद रही हूँ। रगड़ रगड़ के और मसल मसल के गूंदने से ना जो हमारा मक्के का आटा है वो परफेक्ट गूंदता है। ये देखिए इस तरीके से आप हथेली से रगड़ रगड़ करके अगर गूंदेंगे ना तो आपके मक्के के आटे की जो रोटियाँ होंगी ना वो परफेक्ट बनेंगी। ये देखिए इस तरीके से हमने सारे आटे को इकट्ठा करके रख लिया है। अब हम एक पलोथन ले ले रहे हैं। लोई में पलोथन लगा करके बहुत ही हल्के हाथों से हमें बेलना है। टाइट हाथों से बेलने से रोटी टूट जाती है। देखिए हमारी रोटी उतर गई है। अब हमारा तवा गर्म हो चुका है, उस पर हम रोटी को डाल दे रहे हैं। देखिए हमारे मक्के की रोटी धीरे धीरे करके सिक रही है। हम देख ले रहे हैं कि हमारी मक्के की रोटी जो है कहीं चिपक तो नहीं गई है, चिमटे से लगा के हम देख ले रहे हैं। जब हमारी मक्के की रोटी एक तरफ से सिक जाएगी तब हम दूसरी तरफ से भी देख लेंगे। जब हमारी रोटी तवे पे दोनों तरफ सिक जाएगी तो हम तवे से हटा करके गैस पे रख करके उसको सेक लेंगे। देखिए रोटी हमारी मक्के की कच्ची नहीं रहनी चाहिए, इससे रोटी को हम खड़ा करके ये देखिए धीरे धीरे करके हल्के हाथ से आ, हमने देखिए दूसरे हाथ का भी सपोर्ट लिया है और धीरे धीरे करके हम मक्के के आटे की रोटी को सेक लेना है। देखिए रोटी फूलना चालू हो गई है। मक्के के आटे की रोटी में हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि तो रोटी जो है थोड़ी मोटी होती है तो रोटी जो है ना वो बिल्कुल भी कच्ची ना रहे। देखिए धीरे धीरे हल्के हाथों से घुमा घुमा करके हम इसको जो है सेक रहे हैं दोनों तरफ से। रोटी जो है हमारी परफेक्टली जो है सिकनी चाहिए। इसमें यही खास बात होती है कि रोटी ना तो टूटे और ना तो रोटी कच्ची रहे। ये देखिए हमारी रोटी धीरे धीरे करके सिकती चली जा रही है। ये देखिए हम उलट पुलट करके रोटी को सेक रहे हैं। हमारी रोटी सिक चुकी है और अब हम इसमें देसी लगा लगा दे रहे हैं। मक्के की रोटी में जो देसी घी जो है ना वो बहुत ही टेस्टी लगता है। ढेर सारा देसी घी लगा लिया है। अब मैं दिखाती हूँ हमारे मक्के की रोटी कैसी बनी है। ये हमारे मक्के की आटे की रोटी बहुत ही परफेक्ट बनी है। हम एक दूसरी रोटी सेक करके आपको और दिखा दे रहे हैं। दोनों तरफ से हमारी रोटी जो है वो सेक गई है। तो अब हम इसको गैस पर सेक ले रहे हैं। पहले ऐसे खड़ा करके लिटाल लिटाल के सेक ले रहे हैं। ये देखिए फिर इसको हम खड़ा करके बिल्कुल हल्के हाथ से सेकेंगे। हमको सिर्फ इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमारी रोटी टूटे ना। मक्के के आटे की जो रोटी होती है ना वो बहुत जल्दी टूट जाती है। अगर आपने परफेक्टली आटा गूंदा है तो आपकी रोटी नहीं टूटेगी और हल्के हाथ से अगर आप इसको सब कुछ करेंगी ना तो आपकी रोटी टूट नहीं सकती। देखिए धीरे धीरे करके कैसे सॉफ्ट तरीके से हम इसको सेक रहे हैं, उलट पुलट करके खड़ा करके, क्योंकि ये जो है कच्ची रह जाती है, कहीं से जल जाती है, लेकिन हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है। ये देखिए रोटी हमारी कितनी परफेक्ट बन रही है। सर्दियों में मक्के के आटे की रोटी का ना टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसको बथुए के रायते के साथ आप खाइए ना, तो आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। और मक्के के आटे की रोटी एक बार बना करके अपने घर के बच्चों को भी ज़रूर खिलाइएगा, क्योंकि ये तो बहुत ही हेल्दी होती है। देखिए हमारे मक्के के आटे की रोटी बनके तैयार है। इसमें हमने चिमटे से होल कर लिया है, जिससे जो भी हम घी डालेंगे ना तो घी इसमें अंदर जो है सारा इकट्ठा हो जाएगा। ये देखिए, और हमारी मक्के के आटे की रोटी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ये देखिए रोटी हमारी परफेक्टली बन चुकी है। वीडियो को शेयर करिएगा। और की रोटी को मैंने बथुए के रायते से और सब्ज़ी से।